देश ने कई विशेश उपलब्दियां हासिल की है। इसी साल नारीश शक्ती बंदन अधिनियम पास हुआ जिसकी प्रतिक्षा बरसों से थी। बहुत सारे लोगों ने पत्र लिक कर भारत के पांचवी सबसे बड़ी अर्थववस्ता बनने पर खुशी जाहर की। अनेक लोगों ने मुझे जी ट्वेंटी समिट की सफलता याद दिलाई। साथ्यों आज भारत का कोना कोना आत्म विश्वास से भरा हुआ है। विक्सित भारत की भावना से आत्म निर्भरता की भावना से ओत्प्रोत है। 2024 में भी हमें इसी भावना और मोमेंटम को बनाए रखना है। दिवाली पर रिकॉर्ड कारोबार ने ये साबित किया कि हर भारतिय वोकल फर लोकल के मंत्र को महत्पत दे रहा है। साथियों, आज भी कई लोग मुझे चंदर्यान तीम की सफलता को लेकर संदेश भेजते रहे हैं। मुझे विश्वास है कि मेरी तरह आप भी हमारे वैज्यानिकों और विशेश कर महिला वैज्यानिकों को लेकर गर्व का अनुभव करते होगे। साथियों, जब नाटू नाटू को अस्कर मिला तो पुरा देश खुशी से जूम उठा। दे एलिफंट विश्परर्स को सम्मान की बात जब सुनी तो कौन खुश नहीं हुआ। इनके माध्यम से दुनिया ने भारत के क्रियेटिविटी को देखा और परियावरान के साथ हमारे जुडाव को समझा। इस साल स्पॉर्ट्स में भी हमारे एथलीटों ने जबर्जस्ट प्रदर्शन किया। एशियन गेम्स में हमारे खिलाडियों ने 107 और एशियन पेरा गेम्स में 111 मिडल जीते। क्रिकेट वर्ल्ल कप में भारतीय खिलाड्यों ने अपने प्रदर्शन से सप्पा दिल जीत लिया, अंडर 19 टी 20 वर्ल कप में हावारी महिला क्रिकेट टीम की जीत बहुत प्रेशित करने वाली है, कई खेलों में खिलाडियों के उपलब्दियों ने देश का नाम बढ़ाया अब 2024 में पैरिस अलेम्पिक का आयोजन होगा जिसके लिए पूरा देश अपने खिलाडियों का होसला बढ़ा रहा है। इसमें करोडों लोगों की भागीदारी के हम सब साक्षी हैं। 2015 में हम Global Innovation Index में 81 रैंक पर थे। आज हमारी रैंक 40 है। इस वर्ष भारत में फाइल होने वाले पेटेंट के संख्या जादा रही। जिन में करीब 60% डोमेस्टिक फंस के थे। Q.S. Asia University Ranking में इस बार सबसे अधिक संख्या में भारती उनिवर्सिटी शामिल हुई है। अगर इन उपलब्दियों की लिस्ट बनाना शुरू करें तो एक कभी पूरी ही नहीं होगी। यह तो सिर्फ जनक है। भारत का सामर्थ कितना प्रभावी है। हमें देश की इन सफलताओं से देश के लोगों की इन उपलब्दियों से प्रेणा लेनी है। गर्व करना है। नए संकल्प लेने है। मैं एक बार फिर आप सब को 2024 की शुपकामनाई देता हूं। मेरे परिवार जनों हमने अभी भारत को लेकर हर तरब जो आशा और उच्छा है उसकी चर्चा की। यह आशा और उमीद बहुत अच्छी है। जब भारत विक्सिद होगा तो इसका सबसे अधिक लाब युवाओं को ही होगा। लेकिन युवाओं को इसका लाब तब और ज्यादा मिलगा जब वो फिट होंगे। आजकल हम देखते हैं कि लाइफस्टाइल रिलेटेड डिसिस के बारे में कितनी बाते होती हैं। यह हम सभी के लिए खासकर युवाओं के लिए ज्यादा चिंता की बात है। इस मन की बात के लिए मैंने आप सभी से फिट इंडिया से जुड़े इंपुट भेजने का आगरे किया था। आप लोगों ने जो रिस्पॉंस दिया उसने मुझे उत्साह से भर दिया है। नमो एप पर बड़ी संख्या में मुझे स्टार्ट अप्स ने भी अपने सुझाव भेजे हैं। उन्होंने अपने कई तरह के अनूठे प्रयासों की चल्चा की है। साथियों, भारत के प्रयास से 2023 को International Year of Millets के रूप में मनाये गया। इस से इस क्षेत्र में काम करने वाले स्टार्ट अप्स को बहुत सारे अवसर मिले। इनमें लखनव से शुरू हुए किरोजफूर्स, प्रयागराज के ग्रैंड मा मिलेट्स और न्यूट्रा सुटिकल रीच ऑर्गेनिक इंडिया जैसे कई स्टार्ट अप सामिल है। एलपिनो हेल्फूर्स, अबोरियल और किरोजफूर्स से जुड़े युवा, हेल्दी फूर्स के आप्संस को लेकर नए-नए इनोवेशन भी कर रहे हैं। बैंगलूर्यू के अन बॉक्स हेल्थ से जुड़े युवाव नहीं है। ये भी बताया है कि कैसे वे लोगों को उनकी पसंदिदा डायेट चुनने में मदद कर रहे हैं। फीजिकल हेल्थ को लेकर दिल्चस्पी जिस तरह से बढ़ रही है। उससे एक शेत्र से जुड़े कोशिश और ट्रेनर्स की डिमांड भी बढ़ रही है। जोगों टेक्नोलोजी जैसे स्टार्ट अप्स इस मांग को पुरा करने में मदद कर रहे हैं। साथियों आज फीजिकल हेल्थ और वैल्बिंग की चर्चा तो खूब होती है। लेकिन इससे जुड़ा एक और बड़ा पहलू है मेंटल हेल्थ का। मुझे जानकर बहुत खोशी हुई है कि मुंबई के इनफी हिल और यौर दोस्त जैसे स्टार्ट अप्स मेंटल हेल्थ और वैल्बिंग को इंप्रूब करने के लिए काम कर रहे हैं। इतना ही नहीं आज इसके लिए आर्टिफिशल इंटलिजन्स जैसी टेक्नोलोजी का इस्तिमाल भी किया जा रहा है। साथियों मैं यहां कुछी स्टार्ट अप्स का नाम ले सकता हूं। को एक लिस्ट बहुत लंबी है। मैं आप सभी से आघ्रह करूंगा कि Fit India के सपने को साकार करने के दिशा में इनोवेटिव हेल्थ केर स्टार्ट अप्स के बारे में मुझे जरूर लिखते रहे हैं। आपके साथ फीजिकल और मेंटल हेल्थ के बारे में बात करने वाले जाने माने लोगों के अनुभाव भी साजा करना चाहता हूं। यह पहला मैसेज सद्गुरु जग्गी वासुदेव जी का है। यह फिट्डेश विशेश रूप से, फिट्डेश अप दे माइन यानि मानसीक स्वास को लेकर अपने विचार साजा करेंगे। इस मन की बात में मन के स्वास्त्य पर बात करना हमारा साव बाग्य है। Mental illnesses and how we keep our neurological system are very directly related. How alert, static-free, and disturbance-free we keep our neurological system will decide how pleasant we feel within ourselves. What we call as peace, love, joy, blissfulness, agony, depression, ecstasy, all have a chemical and neurological basis. Pharmacology is essentially trying to fix the chemical imbalance within the body by adding chemicals from outside. Mental illnesses are being managed this way. But we must realize that taking chemicals from outside in the form of medications is necessary when one is in extreme situation. Working for an internal mental health situation or working for an equanimous chemistry within ourselves, a chemistry of peacefulness, joyfulness, blissfulness, is something that has to be brought into every individual's life, into the cultural life of a society, and the nations around the world, and entire humanity. It's very important we understand our mental health, our sanity is a fragile privilege. We must protect it. We must nurture it. For this, there are many levels of practices in the yogic system. Completely internalized processes that people can do as simple practices with which they can bring certain equanimity to their chemistry and certain calmness to their neurological system. The technologies of inner well-being is what we call as the yogic sciences. Let's make it happen. Let's make it happen. Now, my first suggestion is that one cannot outrain a bad diet. It's the meaning of when you eat it and what you eat it and what you eat it will have to be a very safe place. In the case, I have a mananiya-paradhan-mantri Modi ji, Modi ji, who has to be encouraged to eat food for all kinds of food, which increases the immunity, and increases the quality of food, and increases the quality of food, which increases the quality of food, and increases the quality of food. Regular exercise and 7 hours of sleep is very important for the body and is very important for the fit. रहने के लिए मदद करती है इसके लिए बहुत discipline and consistency की जरूरत होगी जब आपको इसका result मिलने लग जाएगा तो आप डेली खुदी अक्षिव स्नाइद करना स्टार्ट कर दोगे मुझे आप सबसे बात करने और अपना fitness मंतरा शेर करने का अफसर देने के लिए माननिय परद विश्वनाथन आणजी को सुने हम सभी जानते हैं के उनके खेल शत्रंज के लिए मैंटल फिटनेस का कितना महत्वा है Namaste, I am Vishwanathan Anand. You have seen me play chess and very often I am asked what is your fitness routine. Now chess requires a lot of focus and patience. So I do the following which keeps me fit and agile. I do yoga two times a week. I do cardio two times a week. and two times a week I focus on flexibility, stretching, weight training and I tend to take one day off per week. All of these are very important for chess. You need to have the stamina to last six or seven hours of intense mental effort but you also need to be flexible to be able to sit comfortably and the ability to regulate your breath to calm down is helpful when you want to focus on some problem which is usually a chess game. My fitness tip to all Man Ki Baath listeners would be to keep calm and focus on the task at hand. The best fitness tip for me absolutely the most important fitness tip is to get a good night's sleep. Do not start sleeping for four and five hours a night. I think seven or eight is an absolute minimum. So we should try as hard as possible to get a good night's sleep because that is when the next day you are able to get through the day in calm fashion. You don't make impulsive decisions. You are in control of your emotions. For me, sleep is the most important fitness tip. Aisku Mah Dol Savi's Aisku Mahona Aisuk thing top-Fansuz einem Aisku Mahona Aisku Mahona Aisik Mahona Ais dihir Aisau L Ais Aisuki Aiswaka करना बैडमिंटन खेलना सीडियां चड़ना मुद्गर से कसरत करना अच्छा हेल्दी खाना खाना जैसे मेरा ये मानना है कि शुद घी अगर सही मात्रम में खाया जाए तो हमें फाइदा करता है लेकिन मैं देखता हूं कि बहुत से यंग लड़के लड़कियां इस वज़े से घी नहीं खाते कि कई वो मोटे ना हो जाए बहुत ज़रूरी है कि हम ये समझे कि क्या हमारी फिटनेस के लिए अच्छा है और क्या बुरा है डॉक्टर्स की सला से आप अपना लाइफस्टाइल बदलो ना कि किसी फिल्म स्टार की बोड़ी देखकर अक्टर स्क्रीन प पर देते हैं आजकल इतने सारे लोग स्टेरोड लेकर ये सिक्स पैक एट पैक इसके लिए चल पड़ते हैं यार ऐसे शॉटकट से बॉड़ी ऊपर से फूल जाती है लेकिन अंदर से खोकली रह जाती है आप लोग याद रखिएगा कि शॉटकट कें कट यॉर लाइफ श अच्छा खाना वक्त पे सोना थोड़ा मेडिटेशन और सबसे जरूरी जैसे आप दिखते हो ना उसे खुशी से एक्सेप्ट करो आज के बाद फिल्टर वाली लाइफ नहीं फिल्टर वाली लाइफ जीओ टेकियर जै महाकाल इस सेक्टर में कई और स्टार्ट अप से इस खुशकार मेरा नाम रिशब मलोत्रा है और मैं बैंगलोर का रहने वाला हूँ मुझे ये जानकर बहुत खुशी हुई कि मन की बात में फिटनेस पर चर्चा हो रही है मैं खुद फिटनेस की दुनिया से बिलॉंग करता हूँ और बैंगलोर में हमारा एक स्टार्ट अप ह गदा और मुगदर व्यायाम पर ही है लोगों को जानकर आश्चर्य होता है कि आप गदा से सारी ट्रेनिंग कैसे कर लेते हैं मैं ये बताना चाहूंगा कि गदा व्यायाम हजारों साल पुराना व्यायाम है और ये हजारों सालों से भारत में चलता आ रहा है आपने इसे छ भारत में बहुत से ऐसे प्राचीन व्यायाम हैं हेल्थ और फिटनेस से रेलेटेड विधी हैं जो हमें अपनानी चाहिए और दुनिया में आगे भी सिखानी चाहिए मैं फिटनेस की दुनिया से हूँ तो आपको एक पर्सनल टिप देना चाहूँगा गदा व्यायाम से आप अपना बल अपनी ताकत अपना पॉस्चर और अपनी ब्रीधिंग को भी ठीक कर सकते हैं तो गदा व्यायाम को अपनाएं और इसे आगे बढ़ाएं चैहिंद साथियों हर किसे ने अपने विचार रखे हैं लेकिन सबका एक ही मंत रहें हेल्दी रहें फिट रहें दोहजार चोबिस की सुरुवात करने के लिए आपके पास अपनी फिटनेस से बड़ा संकल्प और क्या होगा मेरे परिवार जनों कुछ दिन पहले काशी में एक एक्सपरिमेंट हुआ था जीसे मैं मन की बात के सोताओं को जरूर बताना चाहता हूँ आप जानते हैं कि काशी तमिल संगमम में हिस्ता लेने के लिए हजारों लोग तमिल नाडू से काशी पहुँचे थे वहां मैंने उन लोगों से समवात के लिए आर्टिफिशल इंटलिजेंस ए आई टूल भाशने का सारवजनिक रूप से पहली बार उप्योग किया मैं मंच से हिंदी में संबोधन कर रहा था लेकिन ए आई टूल भाशने की वज़से वहां मौझूद तमिल नाडू के लोगों को मेरा वही संबोधन उसी समय तमिल भाशा में सुनाई दे रहा था काशी तमिल संगमम में आये लोग इस प्रवोग से बहुत उत्साहित दिखें वो दिन दूर नहीं जब किसी एक भाशा में संबोधन हुआ करेगा और जनता रियल टाइम में उसी भाशन को अपनी भाशा में सुना करेगी ऐसा ही फिल्मों के साथ भी होगा जब जनता सिनेवा हॉल में AI की मदद से रियल टाइम ट्रांसलेशन सुना करेगी आप अंदाज लगा सकते हैं कि जब ये टेक्नोलोजी हमारे स्कूलों हमारे अस्पतालों हमारी अदालतों में व्यापक रूप से इस्तिमाल होने कि तो कितना बड़ा परिवर्तन आएगा मैं आज की युवापीडी से आग्रह करूंगा कि रियल ट्राइम ट्रांसलेशन से जुड़े AI टूल्स को और एक्स्प्लोर करें उन्हें 100 प्रसंट फूल फूल बनाएं साथियों बदलते हुए समय में हमें अपनी भाशाएं वर्धन भी करना है अब मैं आपको जारखन के एक आदिवासी गाउं के बारे में बताना चाहता हूं इस गाउं ने अपने बच्चों को मात्रु भासा में शिक्षा देने के लिए एक अनूठी पहल की है मंगलो गाउं में बच्चों को कुडुक भाशा में सिक्षा दी ज करते हैं कुरुख भाशा उराउं अदिवासी समुदाई की मात्रु भाषा है कुडुक भाशा की अपनी लीपी भी है जिसे तोलंग सिकी नाम से जाना जाता है यह भाशा धीरे धीरे विलूपत होती जा रही थी जिसे बचाने के लिए इस समुदाई ने shaping आपनी भाशा म आदिवासी बच्चों को अंग्रेजी भाषा में दिक्कत आती थी, इसलिए उन्होंने गाउं के बच्चों को अपनी मात्रू भाषा में पढ़ाना शुरू कर दिया, उनके इस प्रयास से बहतर प्रणाम मिलने लगे, तो गाउं वाले भी उनके साथ जूर गए, अपनी भा भाषा की मुश्किनों की वज़त से पढ़ाई बीच में ही छोड़ देते थे, ऐसी परेशानियों को दूर करने में नई राष्टिय शिक्षानीती से भी मदद मिल रही है, हमारा प्रयास है कि भाषा किसी भी बच्चे की शिक्षा और प्रगति में बाधा नहीं बननी चा गवरोव से भर दिया है, सावित्री भाई फुले जी और रानी वेलू नाचियार जी देश की ऐसी ही दो विभूतिया है, उनका व्यक्तित्व ऐसे प्रकास तंब की तरह हैं, जो हर यूग में नारी शक्ति को आगे बढ़ाने का मार्ग दिखाता रहेगा, आज से कुछी दिनों बाद तीन जनवरी को हम सभी इन दोनों की जन्मेजेंती मनाएंगे, सावित्री भाई फुले जी का नाम आते ही, सबसे पहले शिक्षा और समाज सुधार के ख्षेत्र में उनका योगदान हमारे सामने आता है, वे हमेशा महिलाओं और वन्चितों की शिक्षा के ल वे अपने समय से बहुत आगे थी, और उन गलत प्रथाओं के विरोध में हमेशा मुखर रही, शिक्षा से समाज के ससक्ति करन पर उनका घहरा विश्वास था, मात्मा फुले जी के साथ मिलकर उन्होंने बेटियों के लिए कई स्कूर शुरू किये, उनकी कविताएं मात्मे इस्वास भरने वाली होती थी, लोगों से हमेशा उनका यह आग्रह रहा कि वे जरूरत में एक दूसरे की मदद करें और प्रकृति के साथ भी समरस्ता से रहें, वे कितनी दायालू थी, इसे शब्दों में नहीं समेटा जा सकता, जब महाराष्टर में अकाल तो सावित्र भाईव और महात्मा फुले ने जरूरत मंदों की मदद कलिए अपने घरों के दरवाजे खूल दिये, सामाज इग्न्याई का ऐसा उधारण विरले ही देखने को मिलता है, जब भापलेक का भाई व्याप्त था, तो उन्होंने खुद को लोगों की स्यावा मे जोंक दिया, इस दोरान वे खुद इस विमारी की चपेड में आ गई, मानवता को समर्पित उनका जीवन आज भी हम सभी को प्रेडित कर रहा है, साथ्यों, विदेशी सासन के खिलाब संगर्स करने वाली देश की कई महान विभीत्यों में से एक नाम, रानी वेलू नाचि अंगरिजों के खिलाब रानी वेलू नाचियार, जिस बाधूरी से लड़ी और जो पराक्रम दिखाया, वो बहुत ही प्रेडित करने वाला है, अंगरिजों ने शीवगंगा सामराज्य पर हमले के दोरान उनके पती की हत्या कर दी थी, जो वहां के राजा थे, रानी वेल से बच निकली थी, बेसंगर्धन बनाने और मरूद ब्रदर्स यानि अपने कमांडरों के साथ सेना तयार करने में कई सालों तक जुटी रही, उन्होंने पूरी तयारी के साथ आंगरिजों के खलाब युद्ध शुरू किया और बहुत हिम्मत और संकल प्रशक्ति के साथ लड़ाई लड़ी, रानी वेलू नाचियार का नाम उन लोगों में शामिल है, जिनोंने अपनी सेना में पहली बार All Women Group बनाये था, मैं दोनों बिरांगनाओं को सद्धा सुमन अर्पित करता हूँ, मेरे परिवार जनों गुजरात में डाइरा की परमपर है, राद भर हजारों लोग डाइरा में सामिल होकर के मनोरंजन के साथ ज्ञान को अर्जित करते हैं, इस डाइरा में लोकसंगीत, लोकसाहित्य और हाश्य की त्रिवेनी हर किसी के मन को आनंद से भर देती है, इस डाइरा के प्रसित्त कलाकार है बाई जगदिश्त जी हाच़ कलाकार के रूप में बाई जगदिश्त त्रिवेदी जी ने 30 सांभ से भी ज्यादा समय से अपना प्रभाव जमा रखा है। यह किताब एक तरह की बैलेंस सीट है पिछले छे सालों में भाई जग्दिस त्रिवेदी जी को किस किस कारकम से कितनी आय हुई और वो कहां कहां खर्च हुआ इसका पूरा लेखा जोखा किताब में हैं यह बैलेंस इट इसली अनोकी है क्योंकि उन्होंने अपनी पूरी आय है एक एक रुप्या समाज के लिए स्कूल होस्पिटल लाइबेरी दिव्यांग जनों से जूड़ी संस्ताव समाज सेवा में खर्च कर दिया पूरे छे साल का हिसाब है जैसे किताब में एक स्थान पर लिखा है 2022 में उनको अपने कारकमों से आय हुई दो करोड़ 35,89,614 रुपिये और उन्होंने स्कूल होस्पिटल लाइबेरी पर खर्च किये दो करोड़ 35,89,614 रुपिये उन्होंने एक रुपिया भी अपने पास नहीं रखा, दरसल इसके पीछे भी एक दिल्चस्प बाक्या है, हुआ यूं कि एक मार भाई जगदी स्तिवेदी जी ने कहा कि जब 2017 में वो 50 साल के हो जाएंगे, तो उसके बाद उनके कारकमों से होने वाली आई को वो गर नहीं ले जाएंगे, बलकि समाज पर खर्च करेंगे। 2017 के बाद से अब तक वो लगभग पौने नौ करोड रुपिये अलग-अलग सामाजी कारियों पर खर्च कर चुके हैं। एक हश कलाकार अपनी बातों से हर किसी को हसने के लिए मजबूर कर देता है। लेकिन वो भीतर कितनी संवेदनाओं को जीता है। ये बाद जगदेश त्रिवेदी जी के जीवन से पता चरता है। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि उनके पास पीएचडी की तीन डिग्रियां भी हैं। वो 75 किताबे लिख चुके हैं जिन में से कई पुस्तकों को संद्मान भी मिला है। उन्हें सामाजी कारियों के लिए भी कई पुरसकारों से संवानित किया जा चुका है। मैं भाई जग्दिस्त्रिविदीज को उनके सामाजी कार्यों के लिए बहुत बहुत शुबकामनाई देता हूँ। मेरे परिवार जनों, आयोध्या में राम मंदिर को लेकर पूरे देश में उत्सा है, उमंग है। लोग अपनी भावनाओं को अलग-अलग तरह से व्यक्त कर रहे हैं। आपने देखा होगा, बीते कुछ देनों में श्री राम और अयोध्या को लेकर कई सारे नए गीत, नए भजन बनाए गए हैं। बहुत से लोग नई कविताएं भी लिख रहे हैं। इसमें बड़े बड़े अनुभवी कलाकार भी हैं, तो नए उभरते युवा साथियों ने भी मन को मोह लेने वाले भजनों की रचना की है। कुछ गीतों और भजनों को तो मैंने भी अपने सोशल मीडिया पर शेर किया है। ऐसा लगता है कि कला जगत अपनी अनूठी शैली में इस अयतिहासिक छण का सहभागी बन रहा है। मेरे मन में एक बात आ रही है कि क्या हम सभी लोग ऐसी सारी रचनाओं को एक कौमन हैस्टेक के साथ शेर करें। मेरा आपसे अनुरोध है कि हैस्टेक स्री राम भजन के साथ आप अपनी रचनाओं को सोशल मीडिया पर शेर करें। यह संकलन भावों का भक्ति का ऐसा प्रभा बनेगा जिसमें हर कोई राम मय हो जाएगा। मेरे प्यारे देशवासियों आज मन की बात में मेरे साथ बस इतना ही। 2024 अब कुछी घंटे दूर है। भारत की उपलब्दियां हर भारत वासी की उपलब्दी है। हमें पंच प्राणों का ध्यान रखते हुए भारत के विकास के लिए निरंतर जूटे रहना है। हम कोई भी काम करें कोई भी फैसला लें हमारी सबसे पहली कसोटी यही होनी चाहिए कि इससे देश को क्या मिलेगा इससे देश का क्या लाब होगा। राष्ट प्रथम नेशन फर्स्ट इससे बड़ा कोई मंत्र नहीं। इसी मंत्र पर चलते हुए हम भारतिय अपने देश को विक्सित बनाएंगे आत्म निर्फर बनाएंगे। आप सभी 2024 में सफलताओं की नई उचाई पर पहुँचें। आप सभी स्वस्त रहें, फिट रहें, खुब आनंद से रहें। मेरी यही प्रार्थना है। 2024 में हम फिर एक बार देश के लोगों की नई उप्राइब।